जनपद हापुड़ में बढ़ते प्रदूषण की वजह से लोगों के स्वास्थ्य पर विपरीत असर पड़ रहा है। जहरीली हवा में सांस लेने से लोगों को परेशानी हो रही है। हापुड़ की जिलाधिकारी प्रेरणा शर्मा ने बताया कि दिल्ली-एनसीआर में प्रदूषण की वजह से ग्रेप-4 लागू हो चुका है। इस संबंध में अधिकारियों की बैठकों का दौर लगातार जारी है। कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट्स पर बैन लगा दिया गया है। इस दौरान सड़कों पर छिड़काव किया जाएगा। पराली जलाने वालों पर सख्त कार्रवाई भी की जाएगी। जिलाधिकारी प्रेरणा शर्मा ने बताया कि अभी तक कुल 17 मामले सामने आए हैं, जिनमें से चार से पाँच मामले खुले में कूड़ा जलाने के हैं, जबकि शेष मामले पराली जलाने से जुड़े हैं। आपको बता दें कि हापुड़ का एयर क्वालिटी इंडेक्स गंभीर श्रेणी में है, जिसकी वजह से सड़कों पर धुंध छाई हुई है। लोगों को आँखों में जलन और गले में खराश की शिकायतें हो रही हैं।
जैसा कि आप जानते हैं कि जो सी ए क्यू एम की सब कमेटी है, उसने ग्रैप फोर दिल्ली और एन सी आर के सभी जनपदों में लागू कर दिया है। GRAP four severe plus category को कहते हैं। इसमें एट पॉइंट मिटिगेशन प्लान है, जिसको वहाँ से जारी कर दिया गया है और फॉलो भी किया जा रहा है। कल चीफ सेक्रेटरी सर ने इसी के संबंध में रात को मीटिंग भी ली थी और सभी जनपदों को आदेशित किया था कि ग्रैप फोर की गाइडलाइंस को फॉलो किया जाए। सीवियर प्लस कैटेगरी में सभी कंस्ट्रक्शन वर्क्स, चाहे वो लीनियर प्रोजेक्ट्स हों, वो बंद कर दिए जाते हैं। इसके अलावा मिटिगेशन में रोड स्वीपिंग और जो हमारी छिड़काव की मशीन है, मिस्टिंग की मशीन है, उनको यूज़ में लाया जाता है। और अगर कहीं पे पराली या ऐसी घटना पाई जाती है तो उस पर भी सख्त कार्रवाई करने के आदेश दिए गए हैं। स्कूल्स की देखिए GRAP four severe plus category है। कल सुप्रीम कोर्ट का भी इस संबंध में आदेश हुआ था, तो स्कूल्स की छुट्टी कर दी गई है। और इसके अलावा यहाँ पे जो हमारे ये हैं जो पराली के हैं, अभी तक सत्रह केसेस हुए हैं, जिसमें से चार पाँच केसेस जो हैं वो कूड़ा जलाने के थे, वो पराली के नहीं थे, बट वो एज पराली काउंट किए गए। उसके संबंध में भी सभी नगर पालिकाओं को आदेशित कर दिया गया है। देखिए, प्रदूषण जो है वो एयर क्वालिटी वो सबकी एक कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी है, तो इसमें एक सब लोग देख ही रहे हैं कि एयर क्वालिटी पुअर है। मिटिगेशन एक्सरसाइज गवर्नमेंट्स और सभी डिपार्टमेंट्स चला रहे हैं, लेकिन लोगों से भी अनुरोध किया जा रहा है कि वो जो व्हीकुलर पोल्यूशन है उसको भी कम करें। और ख़ुद भी अगर किसानों से भी रिक्वेस्ट की जा रही है कि कहीं पे पराली ना जाए जलाएं, और सबको इस संबंध में इन्फॉर्म भी किया जा रहा है।